दोस्तों आज मैं आपको पाइन ग्रोस बिक पंची के बारी में कुछ रोज़क बाते बताऊंगा तो चलिए शुरू करते हैं ये पंची अभी तक लाल पंचीओं में से एक माना जाता है जो की फिंच परिवार का एक सदस्य है इस पंची का ठूड़दार चोच इसे गुरूप के अने सदस्यों से अलग करता है ये पंची फिंच परिवार के बड़े सदस्यों में से एक माने जाते हैं नर पंची का शरीर गुलाबी रंग का होता है जबकि मादा का शरीर पेला होता है नर और मादा दोनों के पंक भूरे रंग के होते हैं उनके मोटे चूँच बीच को पकड़ने के लिए डिजाइन किये गए हैं और वे आमतोर पर देवदार के जंगलों में रहा करते हैं दोस्तों अगर इसके लंबाई के बारे में बात करे तो इसके लंबाई करीब 8 से 12 इंच के बीच होती है और अगर इसके वजन के बारे में बात करें तो इसके वजन करीब 100 ग्राम के आस पास होता है दोस्तों अगर इसके जीवन काल के बारे में बात करें तो ये करीब 5 से 10 साल के बीच जीवित रहते हैं